मा शेलपुतरी की कहानी मा शेलपुतरी सती के नाम से भी जानी जाती है इनकी कहानी इस प्रकार है एक बार प्रजापती दक्ष ने यग्य करवाने का फैसला किया इसके लिए उन्होंने सभी देवी देवताओं को निमंतरन भेज दिया लेकिन भगवान शिव को नहीं देवी सती भली भाती जानती थी कि उनके पास निमंतरन आएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ वो उस यग्य में जाने के लिए बेचेन थी लेकिन भगवान शिव में मना कर दिया उन्हीं ने कहा कि यग्य में जाने के लिए उनके पास कोई भी निमंतरन नहीं आया है और इसलिए वहाँ जाना उचित नहीं है सती नहीं माई और बार यग्य में जाने का आग्रह करती रही सती के ना मानने की वज़े से शिव को उनकी बात माननी पड़ी और अनुमती दे दी सती जब अपने पिता प्रजापित दक्ष के यहां पहुँची तो देखा कि कोई भी उनसे आदर और प्रेन के साथ बातचीत नहीं कर रहा है सारे लोग मूँ फेरे हुए हैं और सिर्फ उनकी माता ने स्नेह से उन्हें गले लगाया उनकी बाकी बेहने उनका उपहा सोरा रही थी और सती के पती भगवान शिव को भी तिर्सकृत कर रही थी स्वयम दक्ष में भी अपमान करने का मौका ना छोड़ा ऐसा व्यवहार देख सती दुखी हो गई अपना और अपने पती का अपमान उनसे सहन न हुआ और फिर अगले ही पल उन्होंने वो कदम उठाया जिसकी कल्पना स्वयम दक्ष में भी नहीं की होगी सती ने उसी यग्या की अग्मी में खुद को स्वाहा कर अपने प्रांग त्याग दिये भगवान शिव को जैसे ही इसके बारे में पता चला तो वो दुखी हो गए दुख और गुस्से की ज्वाला में जलते हुए शिव में उसी अग्या को द्वस्त कर दिया इसी सती में फिर हिमालय की यहां जन लिया और वहां जन लेने की वज़े से इनका नाम शेलपुत्री पड़ा शेलपुत्री का नाम पार्वती भी है इनका विवाह भी भगवान शिव से हुआ मा शेलपुत्री का वासकाशी नगरी वारानसी में माना जाता है वहाँ शेल पुत्री का एक बेहद प्राचीन मंदर है जिसके बारे में मान्यता है कि यहाँ मा शेल पुत्री के सिर्फ दर्शन करने से ही भक्त जनों की मुरादे पूरी हो जाती है कहा तो ये भी जाता है कि नवरात्र के पहले दिन यानी प्रतिपदा को जो भी भक्त मा शेल पुत्री के दर्शन करता है उसके सारे वैवाहिक जीवन के कश्ट दूर हो जाते हैं चुनकी मा शेल पुत्री का वाहन व्रिशब है इसलिए इन्हें व्रिशारुरा भी कहा जाता है इनके बाएं हाथ में कमल और दाएं हाथ में त्रिशुन रहता है